दोस्तों, आज के समय में गाड़ी सभी लेना चाहते हैं, कुछ कैश पर, कुछ फाइनेंस पर। पैसे हो या ना हो, हमें गाड़ी लेनी होती है। बोलने में थोड़ा अजीब लग जाता है, लेकिन बात सही है। आप देख रहे हैं बहुत सारे बैंक्स, बहुत सारे ऑफर्स आपके पास अवेलेबल होते हैं। अगर आपको गाड़ी खरीदनी है तो बहुत सारी कंपनी जो है आपको फाइनेंस करने के लिए तैयार हैं। इवन गाड़ी के डीलर के पास भी आपको मिल जाएंगे जो बैंक्स अवेलेबल हैं या कंपनीज अवेलेबल हैं जो आपको लोन देने के लिए तैयार है गाड़ी खरीदने के लिए, फिर वो आपसे ईएमआई लेती रहती है। आज के वीडियो में कंपनियों के बारे में नहीं बताने वाला हूँ। आज के वीडियो में हम ये बात करेंगे क्या लोन पर गाड़ी लेना सही है, फाइनेंस करा के गाड़ी लेना चाहिए या फिर कैश लेना सही है। देखिए, बहुत बड़ी चीज़ है, तो हम पूरे वीडियो में, थ्रू आउट द वीडियो हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या एक गाड़ी अगर कैश ली जाती है तो उसके क्या प्रोज है, क्या Cons है, और अगर फाइनेंस पर ली जाती है तो क्या प्रोज है, क्या Cons है। अंततः पूरा वीडियो जब आप देखेंगे तो आप एक नतीजे पर पहुंचेंगे कि दोनों में से क्या सही है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरुआत करेंगे हम कैश पेमेंट से। अगर आप कैश पेमेंट करते हैं तो उसके फ़ायदे क्या हैं। सबसे पहला, सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये हो जाता है कि आपकी ये जो पूरी गाड़ी खरीदने की प्रोसेस है वो सिंपल हो जाती है। मतलब आपको अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह ये नहीं करने कि भाई फाइनेंस कराना तो इसके पीछे लगे, उसके पीछे लगे, ये डॉक्यूमेंट निकाल कर आ रहे हो, वो ला रहे हो, कितना मिलेगा, परसेंटेज कितना देना पड़ेगा, कितना आप टोटली अमाउंट पे करेंगे, ये सारी चीज़ों से मुक्ति होती है। आपके पास कैश है, आप डीलर के पास जाते हैं, गाड़ी पहले पसंद करते हैं, फिर पैसे देते हैं, गाड़ी लेकर के घर आ जाते हैं। एकदम सिंपल प्रोसेस होता है, कोई परेशानी नहीं है, किसी मीडियोकर से बीच में बात करने की ज़रूरत नहीं कि कितना परसेंटेज टैक्स लगेगा, ये सब चीज़ें। हाँ, प्रोसेस में फिर रजिस्ट्रेशन, इंश्योरेंस, ये सब चीज़ें के ऊपर थोड़ी सी दिमाग पच्ची होती है। इंश्योरेंस में बहुत अच्छी बात याद आई कि इंश्योरेंस अगर आपको लेना है तो ध्यान दीजिएगा कि अगर कंपनी के पास से जो इंश्योरेंस मिल रहा है उसमें आपके सारे टर्म्स, आपको जो चीज़ें चाहिए वो मिल रही है नहीं मिल रही है। कोई ज़रूरी नहीं कि डीलर से ही आप इंश्योरेंस खरीदें, आप बाहर से भी ले सकते हैं अगर आपको ज़्यादा अच्छी पॉलिसी मिलती है तो। खैर, हम गाड़ी खरीदने पर थे तो ये एक सिंपल प्रोसेस है। रजिस्ट्रेशन कंपनी करा कर देती है तो उसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत की बात होती नहीं है और सारी कीज़ आपको मिल जाती है, सारे अधिकार आपको मिल जाते हैं गाड़ी के। फाइनेंस की बात अलग है, जब मैं फाइनेंस पे जाऊंगा तब आपको बताऊंगा आगे क्या है। अब आते हैं हम दूसरे फ़ायदे पे जो कैश पेमेंट के समय आपको मिलेगा। कैश पेमेंट करके गाड़ी जब लेते हैं, अगर दो साल बाद गाड़ी आपको नहीं पसंद आई या आप सोच रहे हैं अपग्रेड किया जाए, कोई अच्छी गाड़ी ली जाए, अभी हैचबैक ली थी यार अब एसयूवी ले लेते हैं, थोड़ा ऑफरोडिंग वगैरह करेंगे, या फिर और थोड़ा स्पेस चाहिए, डिक्की थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, थोड़ा आराम से फैल कर बैठूंगा, सेडान लेता हूँ, ऐसे समय पर आप आसानी से अपनी इस गाड़ी को जो आपने अभी खरीदी हुई थी कैश पेमेंट से, उसको निकाल सकते हैं, बेच सकते हैं। मतलब नई गाड़ी लेते समय उस गाड़ी से आप तुरंत छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन अगर आपने उसमें बैंक में लोन लिया है तो आपको पहले रीपेमेंट कंप्लीट करनी होगी, उसके बाद आप बेचेंगे, तो थोड़ा लंबा प्रोसेस हो जाता है। फिर वही माधा पच्ची की आप फाइनेंस वालों से मिल रहे हैं, जुल रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ये सात साल की ईएमआई उसको तुरंत क्लोज करवाना है तो पहले पैसे ले रहे हैं फिर उसको दे रहे हैं, वो बहुत अलग चीज़ हो जाती है। तो ये भी एक दिक्कत की बात आती है और ये एक फ़ायदा है अगर आप कैश पेमेंट देकर के गाड़ी ले रहे हो तो। और तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा कैश पेमेंट का ये होता है कि आपको गाड़ी सस्ते में मिलती है। बोलोगे ये कैसे भाई? अरे भाई सीधी सी बात है, आपको इंटरेस्ट पे नहीं करना है। आप जब फाइनेंस कराते हो गाड़ी तो कोई आपको लोन दे रही है, वो कंपनी आपसे इंटरेस्ट लेती है, लेकिन यहाँ पर तो आप उतना ही अमाउंट कंपनी को दे रहे हो, डीलर को दे रहे हो या कार कंपनी को दे रहे हो जितने की वो गाड़ी है। Ex showroom plus insurance plus registration charge और कुछ नहीं, और टैक्सेस। तो आप यहाँ पर कोई इंटरेस्ट पे नहीं कर रहे हो, तो आपको उतना ही देना, मतलब गाड़ी आपको सस्ते में पड़ी ना, 11 लाख की गाड़ी 13 लाख में तो नहीं पड़ी। तो ये एक बहुत ही अच्छा फायदा है कैश पेमेंट का। अब यहाँ पर वीडियो छोड़कर जाकर के अगर आप सोचोगे कि नहीं अब तो कैश ही लेनी है तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। बोलूँगा फिर से, रुक जाओ, आखिर तक देखो तो पता चलेगा कि फाइनेंस के क्या फ़ायदे हैं। अब हम Cons पर आते हैं, कैश पेमेंट में Cons क्या क्या है, क्या क्या मतलब चीज़ें रह जाएगी अगर आप कैश पेमेंट लेते हो तो। सबसे पहली चीज़, ये आपकी व्हीकल चॉइस को लिमिट कर देगा। और ऐसा क्यों? क्योंकि आपके पास अगर 10 लाख है तो आप 10 लाख के अंदर की गाड़ी ले पाएंगे, 11-12 लाख की तो ले नहीं पाएंगे। और अगर फिर वो डाउन पेमेंट इतना देके उतना फाइनेंस करा रहे हो तो फिर तो फाइनेंस वाले सेक्शन में चले गए ना आप। तो ये आपकी Choices को लिमिट कर देगा, क्योंकि उससे ऊपर की गाड़ियों को आप सोचेंगे भी नहीं, आप छोटी गाड़ियाँ लेंगे। अगर बड़ी लेनी भी तो फिर बेसिक वेरिएंट लेंगे और फिर सोचेंगे धीरे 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 जो मैं इसमें काम करूँगा। तो पहला डिसएडवांटेज ये हो जाता है। और दूसरा, सिर्फ वही से दो ही ज़्यादातर डिसएडवांटेज हैं, तो दूसरा सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये हो जाएगा कि आपका जो पैसा है वो एक बार में लग जाएगा, एक बार में सारी की सारी savings खत्म हो जाएगी। मतलब मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ कि सारी savings चली जाएगी, मैं ऐसे कह रहा हूँ कि इतना पैसा 10 लाख जोड़ने के लिए तो आपको एक बड़ा समय लगा होगा ना, वो पूरा का पूरा समय जो है आपका अब यहाँ पर एक आँख की पलक झपकते हुए पैसा चला जाएगा। तो ये एक डिसएडवांटेज हम कह सकते हैं। फाइनेंस कराते थे तो उस पैसे का दूसरा इस्तेमाल भी कर सकते थे और फाइनेंस पे जितना पैसा आप परसेंटेज पे दे रहे हो उससे ज़्यादा शायद निकाल सकते थे, वो हम फाइनेंस वाले सेक्शन में जानेंगे। तो चलिए फाइनेंस वाले सेक्शन में चलते हैं और जानते हैं कि फाइनेंस कराने के क्या फ़ायदे हैं अगर गाड़ी आप फाइनेंस पर लेते हैं तो। सबसे पहला और सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपकी जो Choices ऑफ व्हीकल है वो बढ़ जाती है, क्योंकि अब आपको लिमिट के बारे में नहीं सोचना है। वैसे फाइनेंस कराते समय भी सोचना बहुत ज़रूरी है कि मैं 10 किलो या 12 किलो, लेकिन क्या होता है कि अगर आप सोच रहे हो 12 की ले ही रहा था, फाइनेंस करा ही रहा था, ये 13 में थोड़ी ज़्यादा अच्छी मिल रही है, तो वो आप उस तरफ जो है जा सकते हो, क्योंकि आपको थोड़ी अभी जेब से देने हैं ना, आपकी लिमिट थोड़ी है कि आपके पास इतना ही पैसा है, आपके पास अपार पैसा है <laughs> क्योंकि बैंक दे रहा है, आपको धीरे धीरे रिपे करने हैं। तो यहाँ पर Choices बढ़ जाती है, गाड़ियाँ ज़्यादा हो जाती है आपके पास, आप जो चाहें वो ले सकते हो।
आप सभी को पता है कि लोन लो और फिर उसको टाइम पे रिपे कर दो तो क्रेडिट स्कोर भी अच्छा रहता है। तो आपके क्रेडिट स्कोर को हेल्दी रखने के लिए और अच्छा क्रेडिट स्कोर बनाने के लिए ये काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। मतलब अभी आपने दस लाख का सामान लिया, समय पर रीपे कर दिया, तो हो सकता है आगे आपको कंपनियाँ जो है लोन देने में कतराए नहीं, क्योंकि उन्हें पता है कि आप लोन अच्छे से देते हो और आपका सिविल स्कोर भी थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए। तो यहाँ पर भी एक फ़ायदेमंद चीज़ हो जाती है कि आप जो हैं एलिजिबल होते हैं बड़े से बड़े लोन के लिए। पहली चीज़ आपने गाड़ी की Choices ज़्यादा रखी, दूसरी चीज़ आपका सिविल स्कोर ठीक हो गया, आपकी क्रेडिट हिस्ट्री जो है वो ज़्यादा अच्छी हो गई, और तीसरी चीज़ कि आपकी savings एक बार में ख़त्म नहीं हुई। समझ रहे हैं, आपने क्या किया, छोटा मोटा down payment दिया, अपनी savings को अपने पास रखा, मतलब वो आपके इमरजेंसी के लिए भी काम आ सकता है, और आपने गाड़ी भी ले ली जिसको आप धीरे धीरे दे रहे हैं, मतलब एक पीरियड ऑफ टाइम में आप वो पैसा दे रहे हैं। अब सात साल बाद जो आपकी आज की EMI है उसका वैल्यू क्या होगा वो ऊपर वाला जाने, बट डिप्रिसिएशन पैसों में भी होता है, तो वहाँ पर आप देख पाएंगे कि भाई हाँ, जितना आप अभी तकलीफ़ लेकर के वो पंद्रह सोलह बीस हज़ार रुपये पे कर रहे थे, वो उस समय उतनी तकलीफ़ नहीं होती है। तो who knows future में क्या होगा, बट फिर भी ये एक आपके पास चीज़ हो जाती है कि आपकी सेविंग अभी ख़त्म नहीं होती है, वो रखी रह जाती है। सबसे पहला कौन ये है इस फाइनेंस वाले ऑप्शन का कि आप ज़्यादा पैसे दे रहे हो। आपने 11 लाख की गाड़ी ली, सब कुछ कंप्लीट हो गया, उस पर आप 2 लाख रुपए इंटरेस्ट पे कर रहे हो बैंक को या फाइनेंस कंपनी को, तो थोड़ा अजीब भी लगता है ना। मतलब आप क्या कर रहे हो, किसी से उधार ले रहे हो और वो उधारी उसने आपको समय पर दी, इसलिए उसको आप थोड़े पैसे अपने तरफ से दे रहे हो, इंटरेस्ट पे कर रहे हो। हाँ, लंबे समय में दे रहे हो लेकिन ब्याज दे रहे हो, तो ये सबसे बड़ी चीज़ हो जाती है। इसमें भी बहुत सारी अलग अलग स्कीम्स होती हैं, तो आप अगर लेने ही वाले हो, फाइनेंस ही कराना है, तो बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन की ज़रूरत होगी। समझिए क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है, क्या आपके पास जो सेविंग है उससे आप उससे ज़्यादा कमा सकते हो या फिर ये देना सही होगा। सात साल पाँच साल का जो भी आप कराएंगे फाइनेंस, उसमें आप बहुत ज़्यादा रीपे कर देंगे, ये एक डिसएडवांटेज हो जाएगा। और दूसरी चीज़ ये हो जाती है जो बहुत बड़ी बात है कि आपकी व्हीकल अभी भी कंपनी की सिक्योरिटी की तरह काम कर रही है। मतलब कभी आप रीपे नहीं कर पाए, ज़्यादातर तीन महीने चार महीने की EMI का ऑप्शन रहता है कि अगर आपने तब तक नहीं बढ़ाई तो फिर आपके साथ जो है ये हो सकता है कि आपकी गाड़ी उठा ली जाए। जो भी अलग अलग कंपनी के अलग अलग टर्म्स है उनकी बात नहीं करेंगे, बट हाँ आपकी व्हीकल ही उनकी सिक्योरिटी होती है। तो अगर आप रीपे नहीं करते हैं, मतलब गाड़ी में आपको अभी भी रिस्क है, अगर मैं पे नहीं करूंगा तो ये गाड़ी मेरी चली जाएगी। ये दो डिसएडवांटेज है इसके। अब इसके अलावा अगर इन दोनों चीज़ों में से आपको भी कुछ चीज़ याद आती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर डाल दीजिएगा। कंक्लूजन में मैं इतना ही कहूँगा कि अगर कैश ले रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया बात है, और अगर फाइनेंस करा रहे हैं तो बहुत ही सोच समझ कर फाइनेंस कराइए। और हाँ, अपने फाइनेंस भी करा रहे हैं तो ये नहीं है कि भाई पैसे तो बैंक कंपनी देने वाली है, हम धीरे धीरे रिपे करेंगे के चक्कर में आप बहुत ज़्यादा बजट अपना इंक्रीज़ कर लें। सोचिए, समझिए और वही गाड़ी लीजिए जिसका, जो कि आपके लिए ज़रूरी भी है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है। कई बार हम लोग गाड़ी लेते समय सोचते नहीं हैं और फिर ऐसी एक गाड़ी लेते हैं जिसमें से आधे फीचर्स तो हम यूज़ भी नहीं कर रहे हैं। ज़रूरत थी हैचबैक की, हमने ले ली एसयूवी और फिर वो पड़ी है, गलियों में नहीं जा सकती है, तो प्रॉब्लम होता है। ज़रूरत थी सेडान की या ज़रूरत थी हैचबैक की, हमने ले ली सेडान है, अब वो इतनी लंबी है, ज़रूरत भी नहीं पड़ रही है उतनी, सामान भी हमें कभी कैरी नहीं करना होता है, दो ही लोग बैठकर चलते हैं और ज़बरदस्ती में वो गाड़ी होती है। सो ये दिखावे वाली दुनिया में ना जाइए, आप गाड़ी सोच समझ कर बढ़िया सी लीजिए, अपने खर्चे को भी मेंटेन करेंगे और बाकी जो पैसा बचेगा उसको इन्वेस्ट वगैरह कर लेना, तो फ्यूचर में जब ज़रूरत पड़ेगी तब अच्छी गाड़ी लेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कुछ इसके अलावा पॉइंट्स हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।